मन का क्या है, मन तो रोज़ कुछ अतरंगी और सतरंगी खाने का होता है, दाल चावल तो मन ही नहीं करता है। तो आज मेरा भी कुछ ऐसा ही मन था, तो मैंने बनाया बहुत ही चटपटा टेस्टी ये butter garlic paratha है। नमस्कार, मैं अंकिता और आप सबका स्वागत है आपके अपने Masti Bhari duniya food channel में। तो इसको बनाने के लिए मैंने दो कप मैदा लिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक डाल देंगे और यहाँ रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ दूध था, उससे हम इस आटे का डो लगाएंगे। आप लोगों से एक छोटी सी निवेदन है कि अगर आप लोग हमारी वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियोस अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो देखिए, आटे का डो आपको इसी तरीके से दूध में लगाना है। उसके बाद थोड़ा सा एक चम्मच के करीब में इसमें रिफाइंड ऑयल या फिर घी या बटर कुछ भी डाल सकते हैं आप। डाल के इसको अच्छी तरीके से मैश करते हुए आटे का डो लगा लीजिए। आटा जो है सॉफ्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए, आटे का डो हमारा लग चुका है। हल्का सा हाथों में तेल लगा के इसको अच्छी तरीके से चिकना कर देंगे और 10 से 15 मिनट तक आप इसको रेस्ट पे छोड़ दीजिए ताकि ये आटा जो है हमारा अच्छी तरीके से सेट हो जाए। इधर लिया है मैंने लहसुन। लहसुन को मैंने बारीक ग्रेट कर लिया है। धनिया की पत्ती ली है और उसके बाद हम डाल देंगे थोड़ा सा यहाँ पे चिली फ्लेक्स और फिर मैंने भर भर के यहाँ पे बटर डाल दिया है। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। नमक डालना मैं भूल गई <laughs> सॉरी। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि बटर जो है धनिया की पत्ती, बटर और गार्लिक जो है अच्छी तरीके से एक दूसरे में मिक्स हो जाए। बड़ी अच्छी सी खुशबू आती है इसकी, मुझे तो इसका, इसकी स्मेल बहुत पसंद है और ये पराठा भी मुझे बहुत पसंद आया। फर्स्ट टाइम मैंने ये पराठा बनाया था पर मुझे बहुत पसंद आया। दस से पंद्रह मिनट हो चुके थे, आटे का आटा भी हमारा बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका था। तो दो लोई मैंने बना ली है, तो मैं दो पराठे बनाने वाली हूँ यहाँ पे। तो इसके लिए हमने क्या किया, फटाफट से दो लोई कट कर ली और इसको अच्छी तरीके से सॉफ्ट करके हम इसको बेल लेंगे। सबसे पहले तो इसको अच्छी तरीके से बेल के फैला लेना है आपको। जितना लंबा आप बेल पाओ, जितनी बड़ी आपकी चकली है उतना बड़ा आप इसको बेल लो। उसके बाद आपको क्या करना है ना, इस पर मैंने गलती एक कर दी कि यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया। आप बिल्कुल मत डालना, सेकंड में जब आपको बना के दिखाऊंगी आप उस तरीके से बनाना। तो एक तो मैंने क्या किया, रिफाइंड ऑयल डाल दिया, उसके ऊपर ये बटर गार्लिक का जो पेस्ट था वो भी था, बटर भी मेल्ट होता बाद में, तो ये मुझे थोड़ा सा मुझे दिक्कत हुआ बाद में। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप सिर्फ इस पर रिफाइंड ऑयल बिल्कुल मत लगाना, ना घी बटर कुछ नहीं लगाना। जब जो ये आपने बटर गार्लिक वाला पेस्ट बना के रखा था वही लगाना आप इस पर। उसके बाद आपको इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरीके से आप फोल्ड कर लीजिए और हल्का सा हाथों से इसको प्रेस कर दीजिए ताकि ये खुले नहीं बीच वाला लेयर। उसके बाद हमें बीच से चक्कू से इसको कट कर लेना है। कट करके लास्ट के लेयर रहने देनी है आपको, बाकी सारी लेयर को इस तरीके से कट करके इस तरीके से देखिए इसको दबा देना है। और अब आपको क्या करना है, इसको गोल गोल से गोल सा इसको फोल्ड कर लेना है इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद ये लास्ट वाला जो पार्ट है इसको इस तरीके से दबा देना, हाथों से प्रेस करते हुए आपको इस तरीके से दबा देना है। तो देखा आपने, इस तरीके से करने के बाद हल्के हाथों से आपको क्या करना है, इसको बेल लेना है। तो बेलने में मुझे प्रॉब्लम हुई क्योंकि बहुत ज़्यादा रिफाइंड ऑयल इसमें हो चुका था और बटर भी हमारा मेल्ट हो रहा था क्योंकि गर्मी का सीज़न है।
तो ये देखिए पराठे की थिकनेस आप देख सकते हैं। तो सेकंड पराठा मैं आपको बना के दिखाती हूँ कि आपको इस तरीके से बनाना है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए रोटी को आपको इस तरीके से बेल लेना है। सबसे पहले जितना बड़ा आप इसको बेल पाओ, जितना पतला आप इसको बेल पाओ, उतना पतला आप बेलो इसको। उसके बाद आपको डायरेक्ट क्या करना है, जो ये बटर गार्लिक और धनिया की पत्ती वाला जो आपने बना के रखा है पेस्ट, उसको इस पर लगा दीजिए। बहुत अच्छी तरीके से इसको लगा के बस हल्का सा ऑयल इसमें मैंने मिक्स करा और उसके बाद इसको क्या किया है, डाल दिया है। तो बटर गार्लिक वाला पेस्ट थोड़ा कम पड़ गया था इसलिए मैंने इसको डाला। अलग से आप रिफाइंड ऑयल बिल्कुल मत डालना है इसमें। उसके बाद इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेना। फोल्ड करके आपको इसको क्या करना है, इसी तरीके से प्रेस कर देना है, अच्छी तरीके से दबा देना है और उसके बाद फिर इसको बीच से कट कर लेना है इस तरीके से। देखिए, देखा आपने। और फिर इसको सेम प्रोसेस के साथ आप इसको फोल्ड कर लीजिए। ये देखिए, देखा आपने, इस तरीके से आपको इसको फोल्ड करके दबा देना है और अब आप इसको बेल दीजिए। हल्के हाथों से आपको बेलना है, बहुत पतला इसको नहीं बेलना है आपको, थोड़ा मीडियम थिकनेस इसकी होनी चाहिए। देखिए तो ये बेल दिया हमने। अब हम क्या करते हैं, सेक लेते हैं। गैस पे रख दिया हमने तवा, तवा गर्म हो चुका है हमारा। अब हम इसको डाल देते हैं। एक तरफ से हल्का सा सेकने देंगे हम, उसके बाद हम इसको पलट देंगे। तो एक तरफ से सिक चुका है ये, तो हम पलट देते हैं। उसके बाद आप बटर, रिफाइंड ऑयल, घी जो भी आप इसमें लगाना चाहते हैं आप डाल लगाइए। मैंने तो बटर ही लगाया क्योंकि बटर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है यहाँ पे। क्योंकि तो ये देखिए एक तरफ से सेक चुका था, दूसरी तरफ से भी हम इसको बटर लगा के अच्छी तरीके से सेक दिए हैं। सारी लेयर अपने आप खुलने लगी हैं। बहुत मज़ेदार, बहुत टेस्टी हमारा पराठा बन के तैयार हुआ था। तो पहला पराठा हमारा बन के तैयार हो गया था और सेकंड वाले को भी इसी तरीके से सेक लेंगे। देखने में ये भले ही सुंदर ना लग रहा हो, पर खाने में इतना ज़्यादा अमेजिंग था कि फिर पूछिए ही मत। और ये देखिए एक तरफ से मैंने क्या किया, उसको लगाने के बाद दूसरी तरफ से फिर इसको लगा के हम अच्छी तरीके से सेक लेंगे। दोनों तरफ से मैंने पराठे को अच्छी तरीके से सेक लिया है। दूसरा पराठा पराठा भी हमारा अच्छी तरीके से सेक चुका है। तो यहाँ मैंने लगा दिया यहाँ पे बटर और फिर इसको रख देंगे प्लेट में। और थोड़ा सा बटर ऊपर से हम और डालेंगे। और इसको मैंने रायते के साथ और अचार के साथ इसको सर्व किया था। मैंने खुद खाया, मुझे बहुत मज़ेदार लगी। एक बार मेरे कहने से आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, मज़ा आ जाएगा आपको। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिए।